Hello and welcome to foodfied जहाँ पे मैं और आप मिलकर बनाते हैं कुछ हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपीज़ और आज की हमारी सुपर टेस्टी रेसिपी है कॉर्न स्पेशल। जी हाँ, बारिश का मौसम है और इस टाइम पे मक्का तो मतलब हर जगह आपको मिल जाएगा। चाहे आप उसको बॉईल करके खाओ, सेक कर खाओ या फिर इस तरीके से कुछ डिफरेंट तरह की रेसिपी बनाकर उसे ट्राई करो। तो यहाँ पे मैं actually white gravy with corn बना रही हूँ, तो इसके लिए मैंने देखिए खूब सारे प्याज लिए हैं। क्वांटिटी मैंने लिख दी है सारे इंग्रेडिएंट्स की। तो प्याज, काजू, मगज के बीज, साथ ही हरी मिर्च और अदरक ली है, उसके साथ ही जीरा, काली मिर्च, लौंग और नमक लिया है। तो ये सारी चीज़ें हम बॉइलिंग के लिए डाल देंगे एक बड़े बर्तन में। तो इनको हमें एक्चुअली बॉईल करना है क्योंकि हम इसकी ग्रेवी बना रहे बनाने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं वाइट ग्रेवी बना रही हूँ, इसलिए टमाटर मैं यूज़ नहीं करूँगी। आप चाहो तो रेड ग्रेवी में बना रहे हो तो आप टमाटर भी यूज़ कर सकते हो, वो आपकी अपनी चॉइस पे है। बट मैं क्योंकि वाइट ग्रेवी बना रही हूँ तो इसलिए यही सारे इंग्रेडिएंट्स मैंने लिए हैं। तो चलिए थोड़ा सा लाइक आधा कप पानी मैंने डाला और इन्हें बॉईल करने के लिए चढ़ा दिया। नमक डाल दिया है साथ ही, ताकि हमारी जो ग्रेवी है वो थोड़ी ऐसे फीकी फीकी ना लगे <laughs> तो इसलिए नमक मैंने पहले ही डाल दिया है। अच्छे से देखिए हमारे प्याज जो हैं वो ट्रांसपेरेंट हो गए हैं। तो अभी हम क्या करेंगे, गैस कर देंगे बंद और इसको सबको हमें पीस लेना है। तो मैं यूजुअली हैंड ब्लेंडर से ही ये काम कर लेती हूँ, आप चाहो तो मिक्सी यूज़ कर सकते हैं। <laughs> मैं ज़्यादातर हैंड ब्लेंडर का ही यूज़ करती हूँ कुछ भी ऐसी चीज़ें बनाने में। तो चलिए फटाफट से इसको एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। बहुत ज़्यादा स्मूथ अगर आपका नहीं पिस रहा है तो आप इसको छान सकते हो, बट मेरी जो ग्रेवी है वो बहुत ही अच्छे से स्मूथ पेस्ट बन गई है, तो मुझे छानने की इसको ज़रूरत नहीं है। अभी मैं क्या कर रही हूँ, लिया है मैंने सरसों का तेल एक कढ़ाई में। तो सरसों के तेल में रेसिपीज़ बहुत ही अच्छी बनती हैं, तो आप वो ट्राई कर सकते हो। बड़ी इलायची और तेज़पत्ता मैंने डाल दिया है। जीरा मैंने पहले ही जब मैंने प्याज बॉईल किया था तब मैंने उसमें डाल दिया था, इसलिए मैं ज़ीरा यूज़ नहीं कर रही हूँ। अभी जो पेस्ट हमने तैयार किया है वो इसमें डाल देंगे और अच्छे से इन सबको पका लेंगे। वैसे तो देखो अच्छे से बॉईल कर लेते हैं ना हम प्याज और ये सब, तो उनका कच्चापन पहले ही निकल जाता है, बट तेल में उसको कुक करने से एक अलग ही उसका टेस्ट हो जाता है। तो इसलिए तेल में भी थोड़ा लाइक टेन टू फिफ्टीन मिनट्स हम उसको पकाएंगे। और ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा you know मतलब छींटे बहुत लगेंगे <laughs> तो इसलिए इसको ढककर पकाएं तो वो आपके लिए सेफ़ रहेगा, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा छींटे लगाती है। <laughs> तो इसलिए गैस के आसपास जितने भी चीज़ें हो ना उनको आप हटा दें। अभी मैं डाल दूँगी इसमें मसाले। तो इसके लिए देखिए अमचूर पाउडर मैंने लिया है, धनिया powder, kasuri methi and white pepper मैंने लिया है, वाइट पेपर पाउडर लिया है। आपके पास वाइट पेपर पाउडर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप वो स्किप कर सकते हैं। काली मिर्च हमने पहले ही डालकर पीस ली थी, तो इसलिए बहुत ज़्यादा आपको मिर्ची इसमें यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, बट मेरे पास वाइट पेपर था तो मैंने थोड़ा सा वो भी ऐड किया है यहाँ पे। तो अच्छे से सारे मसाले कुक किए, उसके बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक कप मलाई। मलाई से इस ग्रेवी में बहुत ही क्रीमी सा टेक्सचर आता है, साथ ही इसका जो वाइटनेस है वो और ज़्यादा बढ़ जाती है, वाइट हो जाएगा और भी ज़्यादा। तो वाइट ग्रेवी है तो वाइट तो होनी चाहिए ना, तो इसलिए <laughs> वाइट मलाई हो जाएगी हमारी, तो इसलिए ये ग्रेवी जो है वो और ज़्यादा थोड़ी वाइटिश हो जाएगी। और बस इसको भी अच्छे से पका लेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे स्वीट कॉर्न मैं यूज़ करूँगी यहाँ पे आ, मक्के के दाने। आप आ, जो भुट्टा आता है, भुट्टे के दाने आप निकाल लें और वो यूज़ कर सकते हैं। हल्का सा पहले उनको बॉईल कर लेना, बॉईल नमक के साथ, और उसके बाद इसमें ऐड करना है। तो अच्छे से ये मिला देंगे और इसको और थोड़ा पका लेंगे और आपकी restaurant style white gravy in corn बिल्कुल रेडी हो जाएगी। बहुत ही टेस्टी लगती है, एक बार ज़रूर बनाकर देखना। अभी देखो जितना भी क्वांटिटी का मसाला हमने, मतलब ये जो ग्रेवी हमने तैयार की है उस क्वांटिटी के अकॉर्डिंग मैं थोड़ा सा और इसमें नमक मैंने ऐड किया है। नमक हमने पहले भी जब ग्रेवी बनाई थी तब भी, मतलब जब बॉईल की थी तब भी ऐड किया था, बट लास्ट में क्योंकि हमें उसकी कंसिस्टेंसी के अकॉर्डिंग पानी भी डालना होता है तो उस अकॉर्डिंग हमने नमक यूज़ किया है। उसके बाद लास्ट में मैं डाल दूँगी ये धनिया पत्ता और बस हमारी सब्ज़ी जो है बिल्कुल रेडी हो गई है। तो आप ज़रूर इसको ट्राई करना इस बारिश के मौसम में और मुझे बताना आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you for watching my video. Bye bye.